दोस्तो सारा अली खान पिछले कुछ दिनों से लगातार मंदिरों की यात्रा कर रही है. ऐसे में एक्ट्रेस को खासा ट्रोल भी किया जा रहा है. सारा वैसे तो अपसर मंदिरों में दर्शन के लिए जाती रहती है लेकिन जब हालगी में वो उज्जेन के महाकलेश्वर और फिर बाबा केदारनाथ धाम में पूजा अर्चना करती नजर आई तो नेटिजन्स के निशाने पर आ गई अब एक्ट्रेस ने इस बारे में खुल कर बात की है सारा अली खान ने ट्रोलर का दिया करारा जवाब साफ अली खान और अमरिता सिंग की बीटी सारा अली खान मुस्लिम के साथ हिंदु धर्म में भी खासी आस्था रखती है जहां हाली में वो अजमेर शरीफ की दरगाह में स्पॉट हुई थी वहीं इसके बाद उन्होंने बाबा महाकाल और केदारनाथ के दर्शन कर पूजा अर्चना भी की अब जब एक्ट्रेस को उनकी इसी बात पर ट्रोल किया जाने लगा अब जब उनसे ट्रोलिंग को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा लोगों को इसकी आदत पर चुकी है जो भी उन्हें मज़ेदार लगता है वो करते हैं मुझे इसका बुरा नहीं लगता मुझे लगता है मेरा काम बोलना चाहिए मैंने लोगों को जड़ा हटके जड़ा बचके के गाने विकी कोशल और मेरी केमिस्ट्री और बॉक्स ओफिस नंबर पर बात करते हुए देखा है लोगोंने मेरी फिल्म को सराहा है अब तीसरा व्यक्ति मुझे ट्रोल कर रहा है तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मैं जो काम कर रही हूँ लोग उसे पसंद कर रहे हैं बाकी सब बैक्ग्राउंड नॉइस है जब सारा अली खान से सवाल किया गया कि क्या वो मंदिरों में जाकर पूझा पाट बंद कर देनगी इस पर सारा अली खान ने कहा आपको अच्छा लगेगा तो ठीक है नहीं लगेगा तो ऐसा नहीं है कि कहीं नहीं जाओंगी ये मेरा व्यक्तिगत मामला है मैं अगर चाहूंगी तो हिंदू धर्म भी अपना सकती हूँ और मुझे कोई रोग भी नहीं सकता क्योंकि ये मेरे पसनल डिसीजन होंगे